हेलो स्टुडेंट्स आज हम खिंदी में गसे गमला लिखने वाले हैं गसे गमला गसे गणेश गसे गगन पहले क्या करना है यह जो आप में फर्स्ट पैटर्न है वो डाक शरू से लिखी है फर्स जो लाइन है वो अभी हमें सेकंड लाइन से जो पैटर्न है उसे डाक करना है फर्स्ट पैटर्न है हाफ सरकल यहां पे हाफ सरकल करके कव लेना है हाफ सरकल करके कव लेना है थेन स्टेंडिंग लाइन हाफ सरकल कव स्टेंडिंग लाइन स्लिपिंग लाइन गर से गमला गर से गणेश गर से गगन गर से गदा गदा यानी डॉंकी गर से जगमग गर से नगर अभी हामें यहां पे जो डॉटेड लाइन है उसमें गर से गमला लिखना है तो सी हाफ सरकल करके कव लेन स्टेंडिंग लाइन स्लिपिंग लाइन गर से गमला गर से गणेश गर से गगन गर से गदा गर से जगमग गसे गगन, गसे गमला, गसे गगन, गसे गणीश, गसे गदा आपको भी इसी तरह गसे गमला लिखना है अब यहाँ पर देखो, exercise, रंग बरो मतलब यहाँ पर आपको गह लिखे है, इसमें color करना है जैसे हम गह लिखते हैं, वैसे ही आपको color करना है पहले हम यह half circle में color करेगी प्रिव स्टेंडिंग लाइन दें स्लिपिंग लाइन यहां पर जितमें भी गव है उसमें आपको कलर करना है और यहां पर गंबला का पिच्चर है उसमें भी आपको कलर करना है गर के नीचे रिखा किचो मत्मीज यहां पर जहां पर गर लिखा है वहां वहां आपको लाइन बनानी है गरदा तो यहां पर गर कहा है फर्स लेटर एक स्लिपिंग लाइन देन गगन, देखो यहाँ पे टू टाइम्स गः आया है, तो हमें टू स्लिपिंग लाइन बनानी है, बान गः, देन सेकंड, गणेश, गणेश में गः कहा है, फर्स लेटर, देन स्लिपिंग लाइन बनानी है, देन नगर, यहाँ पे देखो, गः कहा है, सेंटर में, तो जग मग यहाँ पे भी two times गः आ रहा है तो जग यहाँ पे गः कहा है second गः second लिटर हमारा गः है तो मैं यहाँ पे slipping line बनाओगी then मग यहाँ पे कहा है गः last लिटर यहाँ पे slipping line करना है ओके इसी तरह आपको यह गः से गमला finish करना है thank you झाल झाल